आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं बहुत अच्छी हूँ। जैसा कि आप ये वीडियो में देख पा रहे हैं, मैं बहुत खुश हूँ। जी हाँ, बिल्कुल मैं बहुत खुश हूँ। अगले वीडियो में भी आपने यही देखा था कि मैं बहुत खुश हूँ। वैसे भी मैं हमेशा ही बहुत खुश रहती हूँ। तो आज का वीडियो है, गेस कीजिए आज का क्या वीडियो हो सकता है। मैं आप लोगों के लिए आज कौन सा वीडियो बनाई हूँ। आज मैं दीदी के साथ शॉपिंग जा रही हूँ। दीदी आई है जमशेदपुर में अपना एनिवर्सरी मनाने मेरे साथ। यहाँ पे वो दिखा रही है ना कि हम लोग जब शादी नहीं हुआ था, आई I mean mean मेरा, तो मैं दीदी को ऐसे ही बाइक पे लेके ना, I mean scooty पे लेके इतना घूमती थी इतना, और दीदी को भी कहीं भी जाना होता था बस मुझे एक कॉल करती थी और मैं बस पहुँच के, और दीदी को पूरा कोलकाता घुमाती थी अपने इस बुलेट पे। मेरा वो बुलेट है, तो मेरा भी बिफोर मैरिज वो एक्टिवा ही मैं चलाती थी, तो मैं दीदी को ऐसे घुमाती थी। तो आज हम लोग यहाँ पे फैशन वर्ल्ड आए हैं और यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे गाउन्स वगैरह सब कुछ मतलब बहुत लेटेस्ट रहता है। तो मैं दीदी को बोली, दीदी बोली मुझे ना गाउन लेना है, तो मैं बोली चलो यहाँ पे बेस्ट मिलता है। अगर आप लोग जमशेदपुर के होंगे तो आपको पता ही है कि फैशन वर्ल्ड में एकदम सुपर डुपर अच्छा मिलता है। तो चलिए आपके साथ शेयर करते ये दे दी, देखिए दीदी ने एक ट्राई किया बट ये एकदम घटिया लगा। <laughs> ये दीदी ने क्रॉप टॉप ट्राई किया, ये बहुत सुंदर लग रहा था, लेकिन ये थोड़ा सा शादी शादी टाइप में फील दे रहा था। और ये तो मत ही पूछिए, पूरा बारबीज़, इस गाउन का नाम ही था बारबीज़। वैसे हमने बहुत ट्राई किया बट वीडियोस नहीं बनाया, एक ही दो का बनाया। ये तो मुझे और दीदी को बहुत पसंद था। आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा गाउन अच्छा लगा। कौन सा हमने गाउन लिया है ये जानने के लिए आपको नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना होगा। हम लोगों ने रिवील नहीं किया है इस वीडियो में। तो जब मैं दीदी का फ़ोटो शूट या कुछ भी होगा तो उसमें आप देखिएगा कि हमने कौन सा लिया है, ठीक है। और अब हम यहाँ थोड़ा पेट पूजा कर रहे हैं, बहुत शॉपिंग कर लिए थे। तो अर्श को मोमोज़ बहुत पसंद था, कहा मासी मुझे मोमोज़ खाना, और मुझे भी बहुत पसंद है पर्सनली। तो मतलब हम लोग का सारे फैमिली का टेस्ट ऑलमोस्ट सेम है। तो अर्श तो यहाँ गबा गब उड़ा रहा है मोमोज़ और बोल रहा है thank you thank you. और हम और दीदी भी यहाँ मोमोज़ खाएं। फिर दीदी को कुछ लेना था तो ये हम लोग मेरे घर के पास विशाल है, उसमें से कुछ छोटा मोटा सामान होता है ना, वो दीदी ले रही थी और मैं यहाँ इस छोटी सी गुड़िया के साथ एंजॉय कर रही थी। बहुत प्यारी सी गुड़िया थी और मुझे बच्चे बहुत पसंद हैं।
तो ये मेरे साथ लगी हुई थी और मैं इसके साथ तो हम लोग कुछ टाइम क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रहे थे एक साथ, अब ये चली गई। तो चलिए अच्छा लगा मुझे आपके साथ सारी बातें शेयर करके, बहुत कुछ तो नहीं मैं शेयर की, बट जो भी था मैं आपके साथ शेयर की। जैसा कि मैंने बताया कि दीदी ने कौन सा गाउन लिया है ये तो मैं नहीं बताई, बट हाँ लिया है बहुत वाव सा। ये देखिए मैं इसके साथ कुछ छिड़कानी कर रही हूँ, इसे बहुत मज़ा आ रहा था। ये मैं फेस मेकिंग कर रही थी, देखिए कितना स्माइल कर रही है, बहुत देर तक मैं इसके साथ खेल रही थी। तो अब बहुत खेला हो गया, घूमना फिरना, शॉपिंग बहुत सारा, विशाल से भी दीदी ना ना करके बहुत सारा सामान ले ली थी। तो कुछ कुछ होता है ना घर का सामान, उनको ज़रूरत था तो कुछ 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 वो ले ली। और अब बहुत लेट हो चुका था, माही और बाबू घर पे थे, तो अब हम लोग बोल रहे थे कि चलो घर चलते हैं। अर्श तो हम लोग के साथ ही था, तो अब हम लोग घर के तरफ रवाना होते हैं। और बार बार मैं कहती हूँ मैं कौन सा गाउन ली हूँ दीदी के लिए, ये बात अगर आपको जाननी है तो आप हमारे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिए। तब तक के लिए बाय बाय, लव you.